दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किसी भी कंप्यूटर या फिर Laptop में हम screenshot कैसे ले सकते हैं। वेल, दोस्तों किसी भी कंप्यूटर या फिर Laptop में screenshot लेने का अलग-अलग मेथड हो सकता है, लेकिन आज की इस वीडियो में आप लोग को ऐसे तीन तरीके बताऊंगा जिसकी मदद से आप इजीली अपने किसी भी कंप्यूटर या फिर Laptop में screenshot ले सकते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि एक्चुअली ये screenshot क्या होता है और इसको कैसे हम ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल दोस्तों, अगर मान लो मैं ऑनलाइन कोई फॉर्म फिल कर रहा हूँ और मुझे एक कॉलम समझ नहीं आ रहा कि यहाँ पे क्या फिल करना है, तो ऐसे में मैं अगर आपसे हेल्प लेना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं screenshot की मदद से ईजिली आपसे हेल्प ले सकता हूँ। या फिर अगर मेरे कंप्यूटर या फिर Laptop में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है और मैं आपसे हेल्प लेना चाहता हूँ तो आप बोलोगे कि मुझे एक इमेज दो जिससे मैं समझ सकूँ कि क्या प्रॉब्लम हो रहा है, तो यहाँ पे भी जो है मुझे screenshot काफ़ी हेल्प कर सकता है। या फिर दोस्तों अगर आप किसी वेबसाइट पे जाते हैं जो कि काफ़ी इन्फॉर्मेशनल वेबसाइट है और आप उसका कोई पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन जो है सेव करके रखना चाहते हो, तो उस सिचुएशन में भी जो है आपको screenshot काफ़ी हेल्प करता है। तो वेल दोस्तों अब सवाल यहाँ पे ये उठता है कि हम अपने कंप्यूटर या फिर Laptop में screenshot कैसे लें। तो कुछ भी नहीं करना, बस आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। हेलो दोस्तों, मैं नजरुद्दीन अहमद, आप देख रहे हैं Tech gyanclub. देर किस बात की, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलो दोस्तों फटाफट हम अपने कंप्यूटर में देखते हैं कि इन तीनों तरीकों से कैसे जो है हम screenshot ले सकते हैं। तो यहाँ पे जो पहला तरीका है वो है Keyboard शॉर्टकट की।
जी हाँ दोस्तों, Keyboard शॉर्टकट की की मदद से आप किसी भी डिस्प्ले को जो है कैप्चर कर सकते हैं। तो सिंपली आपको अपने Keyboard में प्रेस करना है Windows plus print screen button. जब ये दोनों को आप प्रेस करेंगे एक साथ तो आपका डिस्प्ले जो है वो screenshot हो जाएगा। अभी इस इमेज को हमें देखना है तो हम कहाँ देखेंगे, तो सिंपली आपको अपने my computer या फिर this PC के अंदर आना है और उसके बाद जो है पिक्चर्स का ये जो फोल्डर इसके अंदर जाना है और यहाँ पे screenshot के अंदर आना है और देख सकते हैं अभी जो screenshot मैंने लिया वो यहाँ पे आपको दिख रहा है।
अब दोस्तों यहाँ पे जो दूसरा तरीका है किसी भी कंप्यूटर या फिर Laptop में screenshot लेने का, वो है स्निपिंग टूल।
ये स्निपिंग टूल जो है विंडोज़ का फ्री सॉफ्टवेयर होता है जिसकी मदद से आप किसी पर्टिकुलर एरिया या फिर पूरे डिस्प्ले का जो है screenshot ले सकते हैं। तो सिंपली आपको जो है स्टार्ट मेन्यू में आना है और यहाँ पे आपको जो सर्च करना है स्निपिंग टूल। जब यहाँ पे स्निपिंग टूल जो है आपको मिलेगा इसको ओपन करना है और आप देख सकते हैं छोटा सा विंडो पॉपअप जो मेरे सामने आ गया है। तो अभी यहाँ पे कुछ सेटिंग का ऑप्शन जो दिया गया है यहाँ पे, ठीक है। वेल मैं अभी कुछ चेंजेस नहीं करूंगा, आप अपने अकॉर्डिंग जो इसको चेंज कर सकते हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पे न्यू पे क्लिक करना है और आप देख सकते हैं मेरा जो सर्कल है, मेरा कर्सर जो है ये प्लस का आइकन में बदल गया है। अब जितने एरिया को मैं चाहूँ उसको सेलेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। तो या फिर किसी पर्टिकुलर एरिया को या फिर पूरे डिस्प्ले को। तो मैं फिलहाल इस पर पूरे डिस्प्ले को सेलेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। मैं जैसे ही छोड़ूंगा ये जो है स्निपिंग टूल के अंदर ओपन हो गया ये इमेज। अब आप इसको जहाँ चाहो वहाँ पे सेव कर सकते हैं, ठीक है। मैं फाइल में आके उसको सेव एज करोगे, आप जहाँ भी चाहोगे उसको वहाँ भी सेव कर सकते हैं।
और दोस्तों यहाँ पे तीसरा और लास्ट जो तरीका है किसी भी कंप्यूटर या फिर Laptop me screenshot लेने का, वो है पेंट।
जी हाँ दोस्तों, पेंट की मदद से आप screenshot ले सकते हैं। तो सिंपली सबसे पहले आपको अपने डिस्प्ले में एक की को प्रेस करना होगा जिसका नाम है Print screen. अब ये Print screen सिर्फ और सिर्फ Print screen प्रेस करना है। इससे होगा क्या कि आपका डिस्प्ले जो है वो कॉपी हो जाएगा। जैसे कि मान लो अभी मैं प्रेस करता हूँ यहाँ पे Print screen, तो मेरा डिस्प्ले कॉपी हो चुका है। अभी सिंपली आपको जो है पेंट को ओपन करना है। तो मैं पेंट ओपन करता हूँ, ठीक है, मैं पेंट ओपन करता हूँ। अभी मेरा डिस्प्ले कॉपी हो चुका है। जिस भी एरिया को आपको screenshot लेना है उसको आपको कॉपी कर लेना है और यहाँ पे आकर सिंपली आपको जो है पेस्ट कर देना है, ठीक है। मैंने पेस्ट कर दिया, देखो मैंने माई कंप्यूटर का screenshot लिया था, अब यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। अभी इसको जहाँ भी चाहो आप वहाँ पे सेव कर सकते हैं। फाइल के अंदर आके आप जहाँ भी चाहें वहाँ पे ये screenshot के रूप में सेव हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये था तीन अमेजिंग ट्रिक जिसकी मदद से आप किसी भी कंप्यूटर या Laptop में जो है screenshot आराम से ले सकते हैं।
तो देखा दोस्तों आप लोगों ने इन तीनों तरीकों की मदद से कितने इजी स्टेप में जो है मैंने अपने कंप्यूटर में जो है screenshot ले लिया। बस सेम स्टेप फॉलो करके आप भी जो है अपने कंप्यूटर Laptop में जो है screenshot ले सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा बताना जरूर कमेंट्स में, और अपना राय और सुझाव भी शेयर करना मत भूलना। और आप मैं चाहें तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दोस्तों ये वीडियो अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे वीडियोस लाता रहता हूं। तो बस दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।